स्वागत है हमारे YouTube channel knowledge Fatafat में। मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो AKTU छात्रों के लिए एक बड़ी गुड न्यूज आ रही है। क्या गुड न्यूज है, सारा कुछ ऑफिशियल नोटिफिकेशन गवर्नमेंट की तरफ से जारी किया गया है। तो क्या है अपडेट, सब कुछ आपको वीडियो में बताने वाला हूं। तो उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर अभी तक नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ आपको सुनाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आप लोग देख सकते हो अमर उजाला के न्यूज़पेपर में ये अपडेट आई है, जो कि पूरी तरीके से ऑफिशियल अपडेट है। देखिए क्या बोला गया है, निजी इंजीनियरिंग और व्यावसायिक संस्थानों में इस साल भी फीस वृद्धि नहीं। इसको ध्यान से समझिए, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। उसके साथ ही अभी आगे रिजल्ट के बारे में बात करूंगा, क्योंकि चार पाँच दिन से रिजल्ट को लेकर कोई वीडियो आ नहीं रही है। तो देखो यहाँ पर बोला गया है कि प्रदेश के निजी इंजीनियरिंग, फार्मेसी, व्यावसायिक संस्थानों में सत्र 2023-24 में प्रवेश लेने वाले हजारों विद्यार्थियों को बड़ी राहत मिली है। लगातार पाँचवें साल इंजीनियरिंग, फार्मेसी, व्यावसायिक डिग्री, डिग्री डिप्लोमा पाठ्यक्रमों में फीस नहीं बढ़ेगी। अब देखो ये कॉलेज वाले क्या करते थे, आपसे फीस मनमानी लूटते थे। जैसे सपोज़ जब आप बी फार्मा में एडमिशन लिए होंगे तो हो सकता है आपका नब्बे हज़ार में एडमिशन हुआ हो, नब्बे हज़ार रुपये। अब उसके साथ ही अगर इस समय किसी कोई बच्चा एडमिशन कराने जाता सेम आप ही के कॉलेज में, तो अगले साल एक लाख हो जाती है। अब इस बार 2023 में अपने ही कॉलेज में आप देखोगे एडमिशन कराने जाओगे किसी लड़के का, तो कहेंगे भैया एक लाख दस हज़ार हो गई है। मतलब चीज़ें वही, बिल्डिंग वही, फैसिलिटी वही, फैकल्टी जो है वो तो बस से बदतर होती जा रही है, जो कि उनके पास रिएजेंट होता है वो तो और बेकार होता जाता है। कुछ मॉडिफिकेशन नहीं होता है, लेकिन हर साल उनकी दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार फीस बढ़ती जाती है। बीटेक का भी यही हाल है, डी फार्मा का भी यही हाल है। शुरू होता है कहीं साठ हज़ार से शुरू होते होते आज एक लाख बीस हज़ार, एक लाख तीस हज़ार फीस हो गई। तो इसी को देखते हुए गवर्नमेंट ने बोला कि ये लोग प्रस्ताव दिए थे गवर्नमेंट को कि इस साल भी फीस बढ़ाएंगे। जैसे सपोज कि किसी कॉलेज में अग-, अगले साल, पिछले साल, अ, बी फार्मा की फ़ीस एक लाख थी, तो ये लोग प्रस्ताव लाते हैं सर इस बार गवर्नमेंट से ये प्रस्ताव मांगते हैं कि इस बार हम अपने कॉलेज की फ़ीस एक लाख दस हज़ार करने वाले हैं। तो गवर्नमेंट ने इसको निरस्त कर दिया और बोला कि अभिभावकों की आर्थिक स्थिति को ह-, देखते हुए हम लोग ये नहीं कर सकते, क्योंकि अभी कोरोना की स्थिति से सब लोग गुजरे हैं और ये पेरेंट्स के ऊपर आर्थिक स्थिति मतलब का एक बोझ बन जाएगा अगर आप लोग फीस बढ़ाते रहो तो बढ़ाते रहोगे। और यहाँ पर जो प्रस्ताव था उसको पूरी तरीके से यहाँ पर निरस्त कर दिया गया है। अब देखो गवर्नमेंट ने मना कर दिया। अब हालांकि अलग बात है कि जो प्राइवेट कॉलेज हैं वो अपने तरीके से मनमानी लूट रहे हैं, लेकिन आप लोग इसको दिखा सकते हो। अगर बोले कि फीस बेटा बढ़ गई है, आपसे बोले थे अस्सी हज़ार, हम नब्बे हज़ार मांग रहे हैं, तो ये चीज़ें आप लोग उनको दिखा सकते हो कि ये देखिए ये क्या है, आप क्यों फीस ले रहे हो। वैसे तो भाई किसी को कोई रोक नहीं सकता, मनमानी तो सब करते हैं, लूट लूट पाट मची रहती है, आपको पता ही है। ये मैं अपने टेलीग्राम पर डाल दूंगा। अब रही बात रिजल्ट को लेकर, तो देखो दो तीन चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। पहला तो सबसे बड़ा जो सवाल चैलेंज इवैल्यूएशन का फॉर्म आया है तो दे रहा है कि प्लीज़ चेक योर सर्कुलर, मतलब अपना सर्कुलर चेक करो या आपका रिजल्ट के मतलब आप एलिजिबल नहीं हो, तो ऐसा क्यों आ रहा है? तो देखो, जो फिफ्थ सेमेस्टर, सेवन सेमेस्टर और जो भी स्टूडेंट है उनके लिए ऐसा इसलिए आ रहा है क्योंकि जो चैलेंज इवैल्यूएशन का फॉर्म है उसमें बोला गया है कि रिजल्ट आने के तीस दिन के अंदर आपको फॉर्म भरना है फेज़ वन का, और आपका क्या हुआ, रिजल्ट आए हुए तीस दिन से ज़्यादा हो गए होंगे। आप जाके देखो आपका रिजल्ट जिस डेट को डिक्लेयर हुआ था और जिस डेट को चैलेंज वैल्यूएशन का फॉर्म आया तीस दिन से ज़्यादा हो गया है, तो इस वजह से आप एलिजिबल नहीं हो फॉर्म भरने के लिए। एलिजिबल कौन हो सकता है? फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले जिनका अभी हाल ही में आया है। अब देखो, अब आप बोलोगे सर इसमें मेरी क्या गलती है? जाहिर सी बात है आपकी कोई गलती नहीं है। सरासर एक नंबर का AKTU बेवकूफ़ बावला उसमें जो बैठा है अधिकारी या कोई भी हो, बोलना तो नहीं चाहिए, लेकिन समझ लो एक प्रकार से एकदम एक नंबर के गधों वाली हरकतें करते हैं। कोई भी सर्कुलर निकालने से पहले उनको सोचना चाहिए कि महाराज जब आप रिजल्ट दो महीने पहले मतलब कब का डिक्लेयर कर दिए हो तो चैलेंज इवैल्यूएशन तीन महीने बाद काहे निकाल रहे हो फॉर्म, और उसमें रूल लिख रहे हो तीस दिन के अंदर भरना है। तो मेरे भाई जब रिजल्ट आप डिक्लेयर किए हो तो उसके तीस दिन के अंदर फॉर्म तो निकालो चैलेंज इवैल्यूएशन का। जब आप, आप खुद ही तीस दिन के बाद फॉर्म निकालोगे तो उसमें बच्चा क्या करेगा भाई, उसकी गलती ही नहीं है, आप फॉर्म ही नहीं निकाले। अब बच्चा परेशान हो रहा क्या करे क्या करे। तो मैं आपको यही बोलूँगा अभी आप कुछ भी नहीं कर सकते जब तक AKTU की तरफ से कोई, अगर AKTU इस पर ध्यान देता है, आप कहोगे तो मैं ट्वीट कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मैं टैग करके ट्वीट कर दूंगा। अगर AKTU इस पर ध्यान देता है तो कोई नोटिस अगर जारी करेगा और आपको एलिजिबल करेगा तो आप फॉर्म भर सकते हो। यही रीज़न है कि आप फॉर्म नहीं भर पा रहे हो। Doubt clear. अब बात आती है बी फार्मा एट सेमेस्टर और कैरी ओवर रिजल्ट के बारे में। तो रेगुलर के रिजल्ट आ चुके हैं और आपको पता होगा पिछले चार पाँच क्या और दिन हो गए, इससे इस इतने दिनों में अभी कोई रिजल्ट नहीं आया, एकदम से रुक गया है रिजल्ट आना। तो अब देखो बी फार्मा जो एट सेमेस्टर का रिजल्ट है वो बोला जा रहा है, वो बोला गया है कि बोला गया है या समझो जो भी अपडेट आ रही है उसके अकॉर्डिंग बोला जा रहा है कि दस बारह अगस्त तक बी फार्मा फाइनल ईयर वालों का रिजल्ट आ जाएगा। हालांकि अब इसकी ऑफिशियल तो कोई पुष्टि हुई नहीं है, ये जो अपडेट आ रही है उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, हालांकि वो तो पता चलेगा कब आता है, मैं आपको बता दूंगा। और कैरी ओवर को लेकर फ़िलहाल के समय में कोई भी अपडेट ही नहीं मिल रही है कि कहाँ तक क्या मैटर पहुँचा है, इसी वजह से वीडियो नहीं बना रहा हूँ। आप सोच सकते हो मैं भला वीडियो बनाने से पीछे रहूँगा, जो बंदा दिन भर में दो तीन वीडियो सबसे पहले बताता है और रिजल्ट पर वीडियो नहीं बना रहा है, तो इसका एक रीज़न है, कोई अपडेट ही नहीं है मेरे भाई, इस वजह से नहीं बना रहा हूँ। एक अपडेट, कोई भी अपडेट मुझे मिलने तो मैं तुरंत वीडियो बनाऊंगा, ये मेरी गारंटी। बस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस किए रहो। हालांकि और लोग वीडियो डाल रहे होंगे यूट्यूब पर, आप देख रहे होंगे, और भी अदर चैनल जितने भी होंगे सब डालेंगे, आज आएगा कल आएगा इतने तारीख को आएगा रिजल्ट। तो भाई वो मेरी आदत नहीं है कि मैं अब आप बोल रहे हो कि सर रिजल्ट पे वीडियो बनाओ वीडियो बनाओ, तो मैं बोला यार चलो ऑडियंस बोल रही है रिजल्ट पे वीडियो बनाने के लिए बना ही देता हूँ, मेरा क्या जाएगा, व्यूज आ जाएगा, बात खत्म। तो ऐसा मैं नहीं कर सकता। अपडेट आने तो मैं वीडियो बना के बता दूंगा। I hope कि आप लोग मेरी बातों को समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। तो तब तक के लिए bye bye, take care, please make sure to subscribe our channel.